आइए दोस्तों, आज हम आठों Tense के active voice का एक धांसू Trick से एक साथ passive voice बनाना सीखते हैं। तो इसके लिए पहले हम यहाँ active voice के आठों वाक्यों को देखते हैं, जिसमें हम पाते हैं कि सब्जेक्ट के स्थान पर ही और ऑब्जेक्ट के स्थान पर अ लेटर आठों वाक्यों में कॉमन है। तब इसका मतलब है कि आठों Tense में जो परिवर्तन दिख रहा है वह हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब के कारण होगा। हाँ, आपने सही सोचा। और आप यहाँ यह भी जानते होंगे कि passive voice बनाते वक्त सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट के स्थान पर और ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट के स्थान पर लिखते हैं। तब आइए हम पहले आठों active voice के ऑब्जेक्ट और लेटर को, जो सभी में कॉमन है, को सब्जेक्ट के स्थान पर लिख लेते हैं। उसके बाद हेल्पिंग वर्ब को रूल के अनुसार लिखेंगे। जैसे active voice के हेल्पिंग वर्ब जिस Tense में हो, ठीक उसके बाद वाले Tense का हेल्पिंग वर्ब यूज करेंगे। मतलब तीनों इंडेफिनिट के साथ तीनों कॉन्टिन्यूस का हेल्पिंग वर्ब और तीनों परफेक्ट के साथ तीनों परफेक्ट कंटिन्यूस Tense का हेल्पिंग वर्ब यूज करेंगे। केवल कॉन्टिन्यूस इसका अपवाद है, मतलब कॉन्टिन्यूस में कॉन्टिन्यूस के ही हेल्पिंग वर्ब के साथ बीइंग को जोड़कर यूज करते हैं। तब हम सभी active voice के अनुसार क्रमशः उसके हेल्पिंग वर्ब लिख लेंगे। और आपको पता होगा कि सभी Tense के passive voice में वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज होता है, मतलब रिटर्न लिख देंगे। और अंत में active voice के सब्जेक्ट ही को ऑब्जेक्टिव केस हिम में बदलकर बाई के साथ लिख देंगे। इस तरीके से आप सभी आठों Tense के active voice का एक साथ passive voice बना सकते हैं।